नमस्कार दोस्तों, अपने चैनल set gk point में आप सभी का स्वागत है। हमारे चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, वीडियो को अपने दोस्तों के साथ भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे Telegram channel set GK point से हो जाइए, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया है। इस वीडियो में vakyansh ke liye ek shabd के बारे में हम आपको बताएंगे। चलो शुरू करते हैं इस वीडियो को। ना हो सकने वाला जो नहीं हो सकता है उसे क्या कहते हैं? असंभव कहते हैं। जिसे सहा न जा सके उसे क्या कहते हैं? असहनीय कहते हैं। जिसकी कोई सीमा ना हो उसे क्या कहते हैं? असीम कहते हैं। फेंक कर चलाए जाने वाले को क्या कहते हैं? अस्त्र कहते हैं। घुटनों तक जिसकी बाहें हों उसे क्या कहते हैं? अजानुबाहु कहते हैं। अतिथि की सेवा करने वाले को क्या कहते हैं? अतिथेय कहते हैं। सरकार या प्रशासनिक अनुशासन की क्रूरता से उत्पन्न स्थिति को क्या कहते हैं? आतंक कहते हैं। अपने जीवन का स्वलिखित इतिहास को क्या कहते हैं? आत्मकथा कहते हैं। अपने प्राण अपने आप लेने को क्या कहते हैं? आत्मघाती कहते हैं। दूसरे के लिए अपने को संकट में डालना क्या कहते हैं? आत्मो आत्मोत्सर्ग कहते हैं। अपने को धोखा देने वाले को क्या कहते हैं? आत्मवंचक कहते हैं। स्वयं की हत्या करने वाला क्या कहते हैं? आत्महत्यक कहते हैं। प्रारंभ से अंत तक क्या कहते हैं? आद्यंत कहते हैं। पैर से लेके सिर तक क्या कहते हैं? अपदमस्तक कहते हैं। जिसके आर पार देखा न जा सके उसे क्या कहते हैं? अपारदर्शी कहते हैं। ऐसा व्रत ऐसा व्रत जो मरने पर ही समाप्त हो उसे क्या कहते हैं? आमरण व्रत कहते हैं। करुणा स्वर में चिल्लाने की ध्वनि को क्या कहते हैं? अंतर्नाद कहते हैं। आशा से अधिक जिसकी आशा न की गई हो उसे क्या कहते हैं? आशातीत कहते हैं। तत्काल कविता करने वाले को क्या कहते हैं? आशु कवि कहते हैं। जो मोहित हो गया हो उसे क्या कहते हैं? असक्त कहते हैं। जो मृत्यु के समीप हो उसे क्या कहते हैं? आसन्न मृत्यु कहते हैं। ईश्वर में विश्वास रखने वाले, ईश्वर में विश्वास रखने वाले को कहते हैं? आस्तिक कहते हैं। दूसरे की वृद्धि को देखकर जलने का भाव को क्या कहते हैं? ईर्ष्या कहते हैं। जो दूसरों से ईर्ष्या करता हो उसे क्या कहते हैं? ईर्ष्यालु कहते हैं। जिस पर कोई कर्ण ना हो उसे क्या कहते हैं? उकर्ण कहते हैं। खाना से, खाने से बचा हुआ झूठा भोजन को क्या कहते हैं? उच्छिष्ट कहते हैं। जिसका हृदय उदार हो उसे क्या कहते हैं? उदार हृदय कहते हैं। बहुत परिश्रम व लगनशील व्यक्ति को क्या कहते हैं? उद्यमी कहते हैं।
जिसकी उपेक्षा की गई हो वह स्त्री को क्या कहते हैं? उपेक्षित कहते हैं। जल स्थल दोनों जगह रहने वाले प्राणी को क्या कहते हैं? उभयचर कहते हैं। जिसका उल्लेख किया गया हो उसे क्या कहते हैं? उल्लेखित कहते हैं। किसी बात को लिख लेना या लिखना को क्या कहते हैं? उल्लेख कहते हैं। ऊपर कहा हुआ जो ऊपर कहा गया है उसे क्या कहते हैं? अप्रयुक्त कहते हैं। जिस भूमि में कुछ पैदा ना हो उसे क्या कहते हैं? बंजर या ऊसर कहते हैं। जहाँ कोई दूसरा ना हो उसे क्या कहते हैं? एकांत कहते हैं। जिसका चित्त एक जगह पर स्थिर हो उसे क्या कहते हैं? एकाचित्त कहते हैं। जिस पर किसी अन्य का कोई अधिकार ना हो उसे क्या कहते हैं? एकाधिकार कहते हैं। जिसका एकमात्र अधिकार हो उसे क्या कहते हैं? एकाधिकारी कहते हैं। शिष्टाचारवश किया गया कार्य को क्या कहते हैं? औपचारिक कहते हैं। कांटों से भरा हुआ को क्या कहते हैं? कंटकीय कहते हैं। जो फूल खिला ना हो उसे क्या कहते हैं? कली कहते हैं। जिसकी कल्पना की जा सके उसे क्या कहते हैं? कल्पनीय कहते हैं। जो कल्पना से परे हो उसे क्या कहते हैं? कल्पनीत कहते हैं। जो स्त्री कविता लिखती हो उसे क्या कहते हैं? कवित्री कहते हैं। जिसे कर्तव्य का बोध ना हो उसे क्या कहते हैं? कर्तव्य विमूढ़ कहते हैं। अपने कर्तव्य का निर्णय न कर सकने वाला कर्तव्य और अकर्तव्य के निर्णय में असमर्थ को क्या कहते हैं? किन कर्तव्य विमूढ़ कहते हैं। वृक्ष लताओं से घिरे हुए स्थान को क्या कहते हैं? कुंज कहते हैं। किशोरावस्था और युवावस्था के मिलने की आयु को क्या कहते हैं? कुमारावस्था कहते हैं। ऊंचे कुल से संबंधित उसे क्या कहते हैं? कुलीन कहते हैं। तीव्र बुद्धि वाले वे को क्या कहते हैं? कुशाग्र बुद्धि कहते हैं। क्या कहते हैं? कुशाग्र बुद्धि कहते हैं। बुरी संगत में रहने वाले को क्या, क्या कहते हैं? कुसंगी कहते हैं। उपकार को मानने वाले को क्या कहते हैं? कृतज्ञ कहते हैं। कहते हैं किसी के उपकार को न मानने वाले को कृतज्ञ कहते हैं। जो मोल लिया गया हो उसे क्या कहते हैं? कृत कहते हैं। जिसे क्षमा किया जा सके उसे क्या कहते हैं? क्षम्य कहते हैं। जो नष्ट होने वाला हो उसे क्या कहते हैं? क्षयशील कहते हैं। वह स्थान जहाँ पृथ्वी और आकाश मिलते दिखाई देते हैं उसे क्या कहते हैं? क्षितिज कहते हैं। जो लेने योग्य हो उसे क्या कहते हैं? ग्राम कहते हैं। नमस्कार दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप सबका धन्यवाद।